Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CGL Tier 2 का 3 मार्च का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 3 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CGL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि under which article do high courts issue writs, यानी हाई कोर्ट जो है किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि हमारे संविधान में अनुच्छेद 226 के तहत जो है हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय जो है वो रिट जारी कर सकते हैं। तो अनुच्छेद 226 आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि हमारे संविधान में सुप्रीम कोर्ट यानी आपके जो सर्वोच्च न्यायालय होते हैं ना, ये अनुच्छेद 32 के तहत जो है वो रिट जारी कर सकते हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि हमारे संविधान में रिट जारी करने की जो व्यवस्था है ना, ये आपका ब्रिटिश देश ब्रिटिश देश के संविधान से जो वो लिया गया है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा हमारे संविधान में 5 प्रकार के रिट की जो है वो व्यवस्था की गई है और वो 5 प्रकार कौन कौन से हैं। तो पहला आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण है जिसे आप हैबियस कॉर्पस कहते हैं। सेकंड आपका परमादेश है, थर्ड आपका प्रतिषेध है, फोर्थ आपका उत्प्रेषण है और फिफ्थ आपका अधिकार परीक्षा है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 16 अप्रैल 1853 को भारत में जो आपका पहला जो पैसेंजर ट्रेन चला था ना, जो कि आपका बम्बई से ठाणे के बीच चला था, ये कितने किलोमीटर चला था ये पूछा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत में पहला जो आपका पैसेंजर ट्रेन चला था ना, ये आपका 16 अप्रैल 1853 को चला था और ये जो आपका बोरीबंदर से थाने यानी बम्बई से थाने के बीच ये जो आपका 34 किलोमीटर के बीच चला था। तो 34 किलोमीटर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और बात कर ले इस पैसेंजर ट्रेन में कितने यात्री थे, तो टोटल आपके 400 यात्री थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो आपका ट्रेन था ना, ये आपका 3 इंजन से चला था, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा भारत में रेलवे की जो शुरुआत का जो श्रेय है ना, ये आपका लॉर्ड डलहौजी को जो है वो दिया जाता है, क्योंकि लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में ही जो है भारत में पहली जो रेलवे की शुरुआत है वो की गई थी। इसके अलावा आपको कमेंट करके जवाब देना कि भारत में जो आपका पहला जो पैसेंजर ट्रेन है जो कि आपका 16 अप्रैल 1853 को चला था, इस पैसेंजर ट्रेन का जो है नाम क्या था, इसका नाम जो है आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सी पुस्तक जो है प्लिनी द एल्डर के द्वारा लिखा गया है। तो देखिए ये जो आपका नेचुरल हिस्ट्री जो पुस्तक है ना, ये आपका प्लिनी द एल्डर के द्वारा लिखा गया है। तो नेचुरल हिस्ट्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि डॉपलर इफेक्ट यानी जो डॉपलर प्रभाव है ना, इसकी खोज ये जो है किस वर्ष में किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि डॉपलर इफेक्ट की जो खोज है ना, ये ऑस्ट्रिया के प्रसिद्ध भौतिकवाद और मैथमेटिशियन क्रिश्चियन डॉपलर ने जो है 1842 में जो है डॉपलर इफेक्ट की खोज की थी। तो 1842 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इस वैज्ञानिक का नाम आपको ध्यान में रखना है, क्रिश्चियन डॉपलर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि हेमोग्लोबिन ये जो है किसकी कमी के कारण होता है। तो देखिए अगर हेमोग्लोबिन की बात कर ले तो देखिए ये जो आपका रेड ब्लड सेल्स यानी लाल रक्त कोशिकाओं में पाया जाने वाला जो एक प्रकार का प्रोटीन है और इसकी कमी के कारण जो है हमारे शरीर में जो है ना खून की मात्रा जो वो घट जाती है और इस स्थिति में एनीमिया रोग होने का जो है वो खतरा जो वो बढ़ जाता है। यानी हेमोग्लोबिन के कारण कौन सा आपका रोग होता है, तो ये आपका है एनीमिया रोग होता है। और ये जो है किसकी कमी के कारण होता है, तो ये आपका आयरन की कमी के कारण होता है। तो आयरन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि OH का जो है एलिमेंट नेम पूछा गया था। तो देखिए अगर अल्कोहल की बात कर ले तो देखिए OH जो होता है ना, ये आपका डाई एटॉमिक एनायन होता है और इसके केमिकल नेम की बात कर ले तो ये आपका हाइड्रोक्साइड होता है। तो हाइड्रोक्साइड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which state has highest fertility rate in India according to 2011 census, यानी 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य की जो प्रजनन दर है ना ये सबसे अधिक रहा। तो देखिए 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें भारत में सबसे ज़्यादा जो प्रजनन दर रहा था ये आपका बिहार राज्य का रहा था। बिहार का जो फर्टिलिटी रेट रहा था ना वो आपका थ्री परसेंट रहा था। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की बात कर ले तो उत्तर प्रदेश का आपका 2.4 रहा था। झारखंड के फर्टिलिटी रेट की बात कर ले तो ये आपका 2.3 रहा था। यानी पहले स्थान पे जो आपका बिहार रहा था, सेकंड स्थान पे जो आपका उत्तर प्रदेश रहा था और थर्ड स्थान पे जो आपका झारखंड राज्य रहा था। तो ये क्रम भी आपको ध्यान में रखना है। तो बिहार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि विच इज इनडायरेक्ट टैक्स, यानी इनमें से कौन सा जो है अप्रत्यक्ष कर है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका जीएसटी दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका जीएसटी है ना ये आपका इनडायरेक्ट टैक्स है यानी अप्रत्यक्ष कर है, तो जीएसटी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि detritus is decomposed by, यानी मलबे के अपघटन की प्रक्रिया में कौन कौन से चरण जो है वो आपके शामिल होते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि डिकम्पोजिशन यानी अपघटन के जो है आपके पांच स्टेप होते हैं और वो पांच स्टेप कौन कौन से होते हैं। तो पहला आपका फ्रेगमेंटेशन यानी विखंडन होता है, सेकंड आपका लीचिंग, थर्ड आपका कैटाबॉलिज्म, फोर्थ आपका ह्यूमिनिफिकेशन एंड फिफ्थ आपका मिनरलाइजेशन होता है। तो आपके ऑप्शन में जो है लीचिंग दिया गया था, तो लीचिंग आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि who gave sea floor spreading theory, यानी समुद्र तल प्रसार का जो सिद्धांत है ना, ये किसके द्वारा दिया गया था? तो देखिए सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी 1960 में जो है अमेरिकी भूभौतिकवाद हैरी एच हैस के द्वारा जो है ये आपका समुद्र तल प्रसार का जो सिद्धांत है वो दिया गया था। तो हैरी एच हैस आपका करेक्ट आंसर होगा। और कब दिया गया था ये पूछा जाए तो ये आपका 1960 में दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2021 में कक्षा तीन तक के बच्चों को शिक्षा के लिए जो है ये आपका कौन सी योजना चलाई गई थी? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 5 जुलाई 2021 को भारत के शिक्षा मंत्री, उस समय जो शिक्षा मंत्री थे वो आपके रमेश पोखरियाल थे। और आपको कमेंट करके जवाब देना कि वर्तमान में अभी भारत के जो है शिक्षा मंत्री कौन है। और इनके द्वारा जो है निपुण भारत कार्यक्रम की जो है वो शुरुआत की गई थी। तो निपुण का अर्थ भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए निपुण का जो फुल फॉर्म होता है ना वो आपका national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, इसका जो फुल फॉर्म होता है। अगर हिंदी में बात कर रहे हैं तो संख्यात्मक ज्ञान के साथ पठन में निपुणता, इसका जो है ये जो है ये आपका फुल फॉर्म होता है, जो कि एक राष्ट्रीय आपका पहल है। तो आपका जो है निपुण योजना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर निपुण योजना की बात कर ले तो ये जो आपका भारत सरकार का एक जो आपका महत्वाकांक्षी योजना था, जिसका उद्देश्य जो है तीन से नौ वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों को सीखने की आवश्यकताओं को जो है वो पूरा करना। और देखिए मैं आपको बता दूं कि इस योजना के माध्यम से आधारभूत साक्षरता एवं संख्यात्मक संख्यात्मकता यानी अंक गणित के ज्ञान के छात्रों तक जो है पहुंचाए जाने का जो वो लक्ष्य रखा गया है। और देखिए निपुण योजना के माध्यम से सन 2026-27 तक प्रत्येक बच्चों को जो है तीसरी कक्षा के अंत तक पढ़ने, लिखने एवं बुनियादी अंक गणित यानी जो आपका बेसिक न्यूमरेसी होता है ना, इसको सीखने की क्षमता जो है वो प्रदान की जाएगी। और इस योजना का जो कार्यान्वयन है ना, ये आपका स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के द्वारा जो है वो किया जाएगा। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि दिल्ली सल्तनत में ये जो आपका जफर खान था ना, ये किसका सेनापति था? तो देखिए दिल्ली सल्तनत में ये जो आपका जफर खान था ये आपका अलाउद्दीन खिलजी का जो है सेनापति था। तो अलाउद्दीन खिलजी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर बात कर ले अलाउद्दीन खिलजी के बारे में तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी जो है स्वयं को यानी अपने आप को जो है ये आपका सिकंदर ए शानी जो है वो कहा करता था, यानी अपने आप को स्वयं को जो है वो दूसरा सिकंदर जो है वो कहा करता था। और इसी के इसी के द्वारा जो है आपका बाजार नियंत्रण जो प्रणाली है ना, ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ही जो है ये आपका लाया गया था। अलाउद्दीन खिलजी के अन्य सेनापति की बात कर ले तो देखिए उलगू, जफर खान और मालिक काफूर, ये सब जो थे ना ये आपके अलाउद्दीन खिलजी के जो वो सेनापति थे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि खिलजी वंश के जो संस्थापक थे ना ये आपके जलालुद्दीन खिलजी थे। इसके अलावा दिल्ली सल्तनत के जो आपके प्रथम शासक थे ये आपके कुतुबुद्दीन ऐबक थे और जो अंतिम शासक रहे थे दिल्ली सल्तनत के वो आपके इब्राहिम लोदी रहे थे। अगर दिल्ली सल्तनत के कार्यकाल की बात कर ले, यानी दिल्ली सल्तनत का कब से कब तक जो वो शासन रहा था, तो देखिए 1206 से लेकर आपका जो है 1526 तक जो है ये दिल्ली सल्तनत का जो वो कार्यकाल रहा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद जो आपका मुगल वंश का जो वो शासन आ गया था 1526 के बाद जो है मुगल वंश का जो वो शासन आ गया था, जो कि आपका पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो आपका 1526 में ही लड़ा गया था, जो कि आपका इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच जो है वो लड़ा गया था, जिसमें बाबर की जो है वो जीत हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि ट्रांजिस्टर ये जो है किस जनरेशन का कंप्यूटर में प्रयोग किया जाता है। तो देखिए ट्रांजिस्टर की बात कर ले, सॉरी ट्रांजिस्टर की बात कर ले तो ये आपका सेकंड, यहाँ पर थर्ड नहीं, यहाँ पर सेकंड जनरेशन होगा। तो देखिए सेकंड जनरेशन में जो है ट्रांजिस्टर का जो है वो उपयोग किया जाता है, तो सेकंड जनरेशन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि प्रथम जनरेशन में जो है आपका वैक्यूम ट्यूब यानी निर्वात वैक्यूम का जो है वो प्रयोग किया गया था। सेकंड जनरेशन में आपका ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया था। थर्ड जनरेशन में जो आपका आईसी चिप जो कि आपका सिलिकॉन से बना होता है, आईसी चिप का जो है वो प्रयोग किया गया था। फोर्थ जनरेशन में जो आपका माइक्रो प्रोसेसर का जो उपयोग किया गया था। और फिफ्थ जनरेशन की बात कर ले तो फिफ्थ जनरेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो है वो आपका प्रयोग किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारत का प्रथम जो सुपर कंप्यूटर था ना ये परम 8000 था, जो कि आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में पुणे पुणे के सीडेक कंपनी के द्वारा जो है इसे तैयार किया गया था। और विश्व का प्रथम जो विस्तृत जो सुपर कंप्यूटर था जो कि आपका क्रे था, जो कि आपका सफल जो है ये आपका सुपर कंप्यूटर था। और सुपर कंप्यूटर के पिता ये जो है किसे कहा जाता है, तो ये आपका सैमुअल क्रे को कहा जाता है। इसके अलावा विश्व में कंप्यूटर का पिता ये जो है किसे कहा जाता है, तो ये आपका चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, अगर सुपर कंप्यूटर का पूछा जा, पूछा जाए तो ये आपके सैमुअल क्रे को कहा जाता है और कंप्यूटर का पिता जो है ये चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि वेब ब्राउजर में बुकमार्क के लिए कौन सा शॉर्टकट की का जो है प्रयोग किया जाता है। तो देखिए वेब ब्राउजर में बुकमार्क के लिए जो है ये आपका control plus D shortcut key का जो है प्रयोग किया जाता है। तो कंट्रोल प्लस डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। देखिए आगे के शिफ्ट में जिनका भी एग्जाम है आप जो है अन्य शॉर्टकट की देख लीजिए, जैसे कि सेलेक्ट ऑल के लिए जो है control plus A shortcut key प्रयोग किया जाता है, बोल्ड के लिए कंट्रोल बी प्रयोग किया जाता है, कॉपी के लिए जो आपका कंट्रोल सी का प्रयोग किया जाता है, फिल फिल की बात कर ले तो इसमें जो है कंट्रोल डी का प्रयोग किया जाता है। फाइंड के लिए जो आपका कंट्रोल एफ का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा find next instance of text के लिए जो है आपका कंट्रोल जी का प्रयोग किया जाता है। रिप्लेस के लिए जो है कंट्रोल एच का जो वो प्रयोग किया जाता है। तो ये सारे शॉर्टकट की जो आप ध्यान में रख लीजिए। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। अगर इसके अलावा आपको कोई भी प्रश्न याद है तो आप कमेंट करके जो वो ज़रूर बता दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और यदि आपको इसका pdf चाहिए तो मैं टेलीग्राम का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से ईजिली इसका pdf जो है वो ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.